आज हम बनाएंगे पनीर शिमला मिर्च और प्याज की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी। एकदम इजी Recipe है, आप एक बार सेम तरीके से बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए हमने यहाँ एक बड़े साइज की शिमला मिर्च ली है, इसे हमने डाइस में काट लिया है। दो प्याज लिए हैं और 200 ग्राम पनीर लिया है। तीनों को हमने एक ही आकार में काटा है। सबसे पहले हम पनीर को मैरिनेट करेंगे। हमने यहाँ आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच नमक और आधे नींबू का रस डाल दिया है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इससे पनीर बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। इसे 15 मिनट के लिए रख देते हैं। यहाँ हमने तीन टमाटर, दो से तीन लहसुन की कली और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। इन्हें हम पीसकर तैयार करेंगे। टमाटर का पेस्ट भी तैयार है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे जिसमें दो से तीन चम्मच तेल डाल देंगे। तेल गर्म हो जाने पर हम इसमें प्याज और शिमला मिर्च डालेंगे और हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए हम इन्हें फ्राई करेंगे। ये बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं, हमें इनमें क्रंच रखना है। ये देखिए हमें दो मिनट हो गए हैं और अब हम प्याज और शिमला मिर्च को बाहर निकाल लेते हैं। अब हम सेम कढ़ाई में पनीर भी रख देते हैं। पनीर को हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे लगभग पाँच से छः मिनट के लिए। इसे अलट पलट करते हुए फ्राई कर लीजिएगा। पनीर भी फ्राई होकर तैयार है। इसे हम बाहर निकाल लेंगे। मैंने एकदम ब्राउन नहीं किया है। तीनों चीज़ों को हमने फ्राई कर लिया है। अब हम सब्जी बनाते हैं। यहाँ हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं। दो लौंग, दो इलायची, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, एक तेज़पत्ता और एक चम्मच जीरा। हमने कढ़ाई में तीन से चार चम्मच तेल और डाल दिया था। ये सारे खड़े मसाले कढ़ाई में डाल देंगे और लो फ्लेम पर पहले हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं कुछ सेकंड के लिए, जिससे इनका फ्लेवर तेल में आ जाएगा। अब हमने यहाँ एक बारीक कटा हुआ प्याज लिया है। प्याज को अच्छे से सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। प्याज को फ्राई करते हुए एक मिनट हुआ है। हम इसमें आधा छोटा चम्मच बेसन डालेंगे। नाश्ते वाली चम्मच से हमने आधा छोटा चम्मच लिया है, बहुत ज़्यादा बेसन नहीं लेना है। इसे हम तीन से चार मिनट के लिए प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे। इससे ग्रेवी का टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। ये देखिए बेसन भी हमारा भुन गया है क्योंकि इसमें अच्छे से झाग दिख रहे हैं।
अब हम इसमें मसाले डाल देते हैं। मसालों में हमने यहाँ एक टेबलस्पून धनिया पाउडर लिया है, एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च ली है। आप रेगुलर लाल मिर्च भी इस्तेमाल कर सकते हो, इसकी क्वांटिटी कम कर दीजिएगा। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाले जले नहीं, इसके लिए मैं यहाँ दो टेबलस्पून पानी डाल रही हूँ। और अब हम मसाले को तेल अच्छे से सेपरेट होने तक दो तीन मिनट के लिए पकाएंगे। ये देखिए, मसालों को हमने दो मिनट के लिए पका लिया है। अब हम इसमें ये टमाटर वाला पेस्ट डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब हम इसमें नमक डाल देते हैं। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल दीजिएगा। मैंने एक छोटा चम्मच नमक डाला है। नमक को भी अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम सब्जी को ढककर मीडियम लो फ्लेम पर अच्छे से तेल अलग होने तक पकाएंगे। मसाले को हमने आठ से नौ मिनट के लगभग पका लिया था। बीच में मैंने इसे दो बार चला लिया था। ये अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम इसमें एक हरी मिर्च और एक छोटा चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी डालेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें दो टेबलस्पून क्रीम डालेंगे। मैंने ये बाज़ार वाली क्रीम ली है, आप चाहें तो घर के दूध की मलाई ले सकते हो या क्रीम डालना स्किप भी कर सकते हो, लेकिन इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और आप चाहें तो क्रीम की जगह दही भी डाल सकते हो। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हमने क्रीम डालने के बाद दो मिनट और पकाया है और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। मैंने लगभग चार टेबलस्पून पानी डाला है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब ग्रेवी में उबाल आने लग जाएगा तब हम इसमें फ्राई किए हुए पनीर, शिमला मिर्च और प्याज डाल देंगे। साथ ही हमने आधा छोटा चम्मच गरम मसाला भी डाल दिया है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। अब हम इसमें लगभग एक कप पानी डालेंगे। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल दीजिएगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं ये तेज पत्ता हटा देती हूँ, इसका फ्लेवर सब्जी में आ गया है। और अब हम सब्जी को ढककर लगभग सात से आठ मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम पर पका लेंगे। सात आठ मिनट के लगभग हो गए हैं और हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। ये बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनकर तैयार होती है, एकदम आसान रेसिपी है। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। आप इस सब्जी को नान, चपाती, पराठा, चावल किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।